दोस्तों नमस्कार, Hindikunj में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं निबंध लेखन के बारे में। निबंध लेखन के अंतर्गत बात करेंगे सिनेमा का युवा पीढ़ी पर प्रभाव के बारे में। यदि आप Hindikunj चैनल में पहली बार आए तो Hindikunj चैनल को यूट्यूब पर Subscribe कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा और साहित्य की नवीनतम जानकारी प्राप्त होती रहे। देखिए, परीक्षाओं में आपके निबंध लेखन के रूप में आ सकता है, तो आज हम लोग इस रूप में बात करने चल रहे हैं कि सिनेमा का युवा पीढ़ी पर क्या प्रभाव पड़ता है। या कुछ इस तरह होगा कि वर्तमान भौतिकवादी युग में विज्ञान की सर्वांगीण प्रगति अपना एक विशेष महत्व रखती है। प्रकृति के गूढ़तम चित्रालय में ही हमें वास्तविक साम्यवाद के दर्शन होते हैं। पिता, पुत्र, मित्र, शत्रु, राजा, रंग सभी के साथ बैठकर चलचित्र का आनंद लेते हैं। प्राय सभी छोटे बड़े सभी नगरों में सिनेमा घर पाए जाते हैं, क्योंकि आज का युग ही ऐसा है। भारतीय जनता विशेषकर युवा वर्ग के लिए नवीन बात नहीं है। हजारों वर्ष पूर्व से ही देश देश में हमारे नाटकों का प्रचार था। उस समय नाटकों के द्वारा, नाटकों के मंचन द्वारा जनता का मनोरंजन सामान्य बात थी। चलचित्र के आविष्कार ने नाटक और अभिनय की सभी न्यूनताओं को समाप्त कर दिया। 1890 में अमेरिका में आरंभ होकर बायोस्कोप का प्रचार सन 1931 तक आते आते सवाक फिल्म के रूप में भारत में प्रवेश हो चुका था। इस सफलता से नए निर्देशक, नए अभिनेता, नए गायक, नए लेखक और सहज दूसरे लोगों का अध्ययन भी इस ओर आकृष्ट हुआ। उस समय Ranjit theatre, Prithvi theatre, imperial theatre आदि विख्यात थे। अब हम बात करते हैं कि सिनेमा से समाज को लाभ क्या है। तब से लेकर आज तक चलचित्र की स्थिति, दृश्य आज सभी में क्रांतिकारी परिवर्तन हो चुका है। आज रंगीन और डॉल्बी जैसे पिक्चरों का आविष्कार हो चुका है। आज मानव जीवन का कोई भी क्षेत्र अछूता नहीं बचा है। ज्ञान के क्षेत्र में सिनेमा ने असीमित मात्रा में योगदान दिया है। शिक्षा, विज्ञान, मनोविज्ञान, जीवन विज्ञान, वनस्पति, ज्योतिष, अतल गहराई की, अतल जल की गहराई से लेकर हिमालय के सर्वोत्तम शिखर एवं ध्रुव प्रदेश के खतरनाक दृश्यों का आनंद मानव घर और सिनेमा घर में बैठे ही आनंद ले सकता है। सिनेमा ने हमारे आचार विचार, धर्म, संस्कृति, सभ्यता, नैतिकता, मानवता आदि सभी क्षेत्रों में क्रांति पैदा कर दी है। वर्तमान सिनेमा की कल्पना एक शताब्दी वर्ष पूर्व की ही नहीं जा सकती थी। ऐसे दृश्य में सिनेमा का सबसे गहरा प्रभाव समाज के युवा वर्ग पर स्पष्ट रूप से देखने को मिल जाता है। क्या शिक्षा, साहित्य, ज्ञान, विज्ञान, मनोविज्ञान, राजनीति, धर्म आज सभी कुछ तो इस सिनेमा की प्रगति से प्रभावित है। अब हम बात करते हैं कि सिनेमा से हानि क्या होती है। आज जहां सिनेमा ने समाज के अनेक समस्याओं एवं बुरा के समाज सुधार करने का प्रयास किया है, वहीं पश्चिमी सभ्यता के प्रभाव से अनेक नैतिक मान्यताओं को नष्ट करके अनैतिकता को जन्म दिया गया है। बाल विवाह, विधवा विवाह, दहेज प्रथा, ऊंच नीच, धनी निर्धन आदि जैसे गंभीर भेदभावों को बढ़ाने वाली सभ्यताओं को खत्म किया गया है।
और सामाजिक न्याय की स्थापना का प्रयास किया गया। वहीं आज पश्चिमी फ़ैशन, अनैतिक आचरण, अनुशासनहीनता, मुक्त प्रेम, विलासता की भावना के प्रचार और प्रसार में भी अभिवृद्धि हुई है। पश्चिमी सभ्यता एवं वैज्ञानिक देन से ही इस सिनेमा ने आज हमारी युवा पीढ़ी को अनेक प्रकार के अनैतिक आचरण जैसे नशे, नए फ़ैशन, नए नए और विभिन्न प्रकार के कपड़े, कपड़ों की न्यूनता ने प्रेम शब्द को कलंकित कर दिया है। इस सिनेमा के प्रभाव से आज नए नए होटल, क्लब और रेस्तरां में ही नहीं बल्कि सार्वजनिक स्थानों पर प्रेम की आड़ में लोग गलत कार्य कर रहे हैं। फ़ैशन, खुला प्रेम प्रदर्शन आज शहरों में बड़ी तीव्रता से कस्बों और गाँव तक में जा पहुँचा है। सिनेमा के मोह, मोहक माया जाल में फंसकर हम अपने अतीत और वर्तमान को नष्ट ही कर चुके हैं। यदि हम आज इस पर ध्यान नहीं दिए, इस तरफ़ ध्यान नहीं दिया गया तो इसके दुष्प्रभाव को रोका नहीं जा सकता और इसका दुष्प्रभाव बढ़ता ही जाएगा। तो इस प्रकार हम जान पाए कि सिनेमा से हानि क्या है और सिनेमा से लाभ क्या है, क्या क्या लाभ सिनेमा से होते हैं और क्या क्या फायदे हुए समाज को, और भारतीय सिनेमा का इतिहास क्या रहा है और सिनेमा का युवा पीढ़ी पर क्या प्रभाव पड़ा है। आशा करता हूँ कि निबंध आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। यदि आपको ये निबंध लिखित रूप में चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है, आप वहाँ पर जाके निबंध लिखित रूप में प्राप्त कर सकते हैं। साथ साथ आपके अध्ययन और विषय से संबंधित ढेर सारे अध्ययन सामग्री Hindikunj डॉट कॉम में उपलब्ध कराई गई है, वहां पर आप जाके विजिट करके आप अपने लिए आवश्यक उपयोगी अध्ययन सामग्री प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।